नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशि फल की, यानी कि मित्रों दिनांक 25 जुलाई 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम मित्रों बात करें पंचांग की तो 25 जुलाई को सोमवार का वार है। साथ में मित्रों श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है और मृगशीर्षा नक्षत्र है। और मित्रों सूर्य जो है वह कर्क राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह वृषभ राशि के उपरांत मिथुन राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना तो आपको कोई धन लगाना है और ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों इन उपायों को आजमाकर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरुजी कहते हैं कि परीक्षा की तैयारी के प्रारंभ से लेकर परिणाम तक तुम्हें बहुत कुछ खोना होगा। कभी अपनों को, कभी सपनों को, कभी यार तो कभी प्यार। बस एक चीज मत खोने देना और वो है भरोसा, जिसे आत्मविश्वास कहते हैं। मित्रों यदि आपको स्वयं पर विश्वास होगा तो आप जिंदगी की चाहे कितनी भी मुश्किल परीक्षा क्यों ना हो, उसमें आप हमेशा सफल ही होंगे। इसलिए सफल जीवन का केवल एक ही परिणाम है और वह है आत्मविश्वास। तो मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। मित्रों आपको बता दें कि आपका कोई व्यक्तिगत काम होने वाला है, जी हाँ, जो कि आपके जीवन से संबंधित है, जो आपके निजी जीवन के लिए बहुत जरूरी है।
सामाजिक गतिविधियों में अपनी उपस्थिति आपको जरूर रखना है। साथ ही अनुभवी लोगों के सानिध्य में रहें, इससे आपके विचारों में नयापन आएगा, इससे आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा और जब जीवन में नयापन आता है तो जिंदगी और सरल हो जाती है। लेकिन कभी-कभी नयापन आने की वजह से कुछ दिक्कतें भी रहेगी। साथ ही अनुभवी लोगों के सानिध्य में रहें, क्योंकि आपको उनके जरिए बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इससे आपके विचारों में भी नयापन आएगा। मित्रों, आपको बता दें कि व्यर्थ की गतिविधियों में जो आप समय नष्ट कर रहे हैं वह ना करें। देखा जा रहा है मित्रों कि आप इधर-उधर की बातों में ज़्यादा ध्यान देते हैं, अपने कार्य की रूपरेखा को छोड़कर आप इधर-उधर ज़्यादा भटक रहे हैं। ऐसा करना आपके लिए परेशानियां खड़ी कर सकता है और कोई भी पारिवारिक समस्या होने पर अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेना उचित रहेगा। और यदि आपके पास कोई अनुभवी व्यक्ति नहीं है तो आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों की राय भी ले सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि किसी मित्र की वजह से मुश्किल में फंस सकते हैं, तो सतर्क रहें। आप हर बार अपने मित्र की थोड़ी सी सहायता करने के चक्कर में बड़े षड्यंत्र में फंस सकते हैं। कारोबारी गतिविधियों में फाइनेंस का ध्यान जरूर रखें, क्योंकि कुछ नुकसान होने की अधिक संभावना है और यह नुकसान कोई छोटा-मोटा नुकसान नहीं है। इसलिए व्यवसायों के साथ चल रही प्रतिस्पर्धा से अभी भी दूर रहें और नौकरी पेशा लोगों को कार्यभार की अधिकता की वजह से तनाव रहेगा। अतिरिक्त समय देना भी पड़ेगा। मित्रों, आप ध्यान रखिएगा कि समय की चाल और मेहनत से मिला हुआ पैसा आपके लिए बहुत मायने रखता है। इस बात का भी ध्यान रखिए कि कोई महत्वपूर्ण कार्य नियत समय पर पूरा हो सकता है, इसलिए आपको प्रयास करते रहना है। कोई शुभ सूचना आपको जरूर मिलेगी, लेकिन समय के अनुसार, आपकी मेहनत के अनुसार, आपके भाग्य के अनुसार। मित्रों, उस परिवार में आपके खुशियां दस्तक देने वाली है, तो किसी अन्य व्यक्ति के परामर्श और योगदान से आपको कोई खास निर्णय लेने में आसानी भी होगी। अनावश्यक खर्चों को आपको काबू में कैसे रखना है, यह कला आप में बिल्कुल नहीं है। इस कला को आपको सीखना होगा और अनावश्यक खर्चों को काबू में रखें। अपना नुकसान करने की बजाय स्वभाव में कुछ स्वार्थीपन लाना भी जरूरी है। मित्रों, आप खुले दिल के हैं, खुले विचार के हैं, अच्छी बात है, लेकिन आपको जब तक स्वार्थीपन लेकर नहीं आएंगे आप अपना लाभ नहीं देख पाएंगे। पड़ोसियों से संबंधित मामलों में वाद विवाद जैसी स्थिति बन सकती है और शांति से मामलों को सुलझाने की कोशिश करें। व्यवसायिक मामलों में जल्दबाजी बिल्कुल ना करें और कोई भी निर्णय आपको बहुत ही सोच समझ कर लेने हैं।
क्योंकि अक्सर देखा गया है आप जल्दबाजी में गलत फैसले ले लेते हैं और इन गलत फैसलों का खामियाजा आपको बाद में भुगतना पड़ता है। जी हाँ, आपको बता दें कि अगर व्यवसाय बढ़ाने के लिए किसी के साथ साझेदारी का प्लान कर रहे हैं तो अभी उससे स्थगित रखना ही उचित है, क्योंकि आपके लिए मित्रों यह जो समय है, यह समय किसी नई शुरुआत करने का नहीं बल्कि जो चल रहा है उसी पर ध्यान देने का है। वर्तमान में आनंद लेना सीखे मित्रों, क्योंकि यदि आप कुछ नया करना चाहेंगे तो आपके वह कार्य रुक सकते हैं, बिगड़ सकते हैं और कोई रुकी हुई पेमेंट भी आपको हासिल हो सकती है। परिवारजनों के साथ कुछ समय गुजारना घर के वातावरण में और अधिक सकारात्मकता लाएगा और प्रेम संबंधों में भी प्रगाढ़ता आएगी। मित्रों, कोई पारिवारिक मामला सुलझ सकता है जिसमें आपका खास योगदान रहेगा, जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का साथ आपको मिलेगा। अपने काम को नियत समय पर पूरा करने का प्रयास करें, क्योंकि कभी-कभी आपको आपके काम टालने की आदत ही भारी पड़ जाती है। अपने काम को नियत समय पर पूरा करें, इससे आप सकारात्मक महसूस तो करेंगे और आपकी योग्यता भी उभर कर बाहर आएगी। आप लोगों के सामने अपना सर्वोच्च रखने में कामयाब रहेंगे। विद्यार्थियों को पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। व्यर्थ की मौज मस्ती में समय ना दें और किसी की नकारात्मक बात पर आवेश में आने के बजाय शांतिपूर्ण तरीके से समस्या का हल निकालें। मित्रों, कोई भी ऑफिशियल काम करते समय पेपर संबंधित गड़बड़ी होने की आशंका है। व्यवसायिक स्थल पर हर गतिविधि पर नजर रखना जरूरी है और प्रॉपर्टी डीलिंग से संबंधित व्यवसाय में कुछ लाभदायक स्थिति बन सकती है। तो जीवन साथी और परिवारजनों के साथ शॉपिंग और मनोरंजन में खुशनुमा समय व्यतीत होगा और प्रेम संबंधों में नजदीकियां भी बढ़ेगी। आपकी व्यवस्थित दिनचर्या, आपका व्यवस्थित कार्यभार और व्यवस्थित खान-पान आपको स्वस्थ रखेंगे और मानसिक रूप से भी प्रफुल्लित महसूस करेंगे। आपकी लगन और हिम्मत से किए गए कार्य का उचित परिणाम आपको मिलने वाला है। मित्रों, आपको बता दें कि बच्चों की पढ़ाई से संबंधित किसी समस्या का हल निकलने में बहुत अधिक सुकून मिलेगा, क्योंकि बच्चों की चिंता आपको काफ़ी लंबे समय से सता रही थी। संतान का पढ़ाई पर फोकस ना बने रहना, पढ़ाई से जी छुटाना, यह सारी बातें आपके मन में काफ़ी समय से चल रही थी, तो यह सारी बातें अब दूर होने वाली है। तो आइए मित्रों, अब हम आपको सोमवार का एक उपाय बताते हैं।
मित्रों, सोमवार के दिन भगवान की शिवलिंग पर आपको काले तिल चढ़ाने हैं। और मित्रों, इसके पीछे मान्यता यह है कि यदि आपके जीवन में धन से संबंधित किसी भी तरह की परेशानी आ रही है, ग्रह कलेश हो रहे हैं और संतान सुख की प्राप्ति आपको नहीं हो रही है, तो मित्रों सोमवार के दिन, जैसे कि सावन का सोमवार है, तो काले तिल भगवान की शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाएं। यह काले थोड़े से तिल आपके जीवन में सुख समृद्धि और खुशियां भर देंगे। तो वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कमेंट बॉक्स में आप मित्रों अवश्य लिखे, वह भी 7 बार। और हमारी यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य करें। और मित्रों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जैसा कि दैनिक राशि फल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप सभी मित्रों हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी अवश्य ही दबा दीजिएगा।